दोस्तों, blockchain games के ऊपर आपकी नज़र अगर है तो आप लोगों को मालूम होगा axie infinity के बारे में। इनफैक्ट चैनल पर काफ़ी सारे वीडियोस हैं जिसमें मैंने axie infinity की बात करी है। इनफैक्ट लास्ट फ्राइडे को ही मैंने एक लाइव सेशन किया था एक घंटे का, जहाँ पे मैंने पूरे टाइम आपके साथ axie infinity खेला था। उस टाइम पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस लोगों ने पूछे थे, काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चंस मैंने आंसर किए थे। एक क्वेश्चन जो बार बार आ रहा था वो ये था कि क्या इस टाइम पे आपको axie infinity में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं, और अगर करना चाहिए तो कितने टाइम बाद रिकवरी हो जाएगी फंड्स की। तो उसी क्वेश्चन को हम आज आंसर करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ एक क्वेश्चन ये भी था कि कैसे डिसाइड करें कि कौन से एक्सीज में इन्वेस्ट करना चाहिए, टीम कैसे बनानी चाहिए। तो इन दोनों क्वेश्चंस के मैं आज इस वीडियो में आपके साथ आंसर करूंगा। बट उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर आप इसी टाइप का कंटेंट पसंद करते हैं। और इनफैक्ट यही नहीं, काफ़ी सारी चीज़ें और भी हैं जो मैं कवर करता हूँ अपने चैनल पर। प्लेलिस्ट में जाके आपको सारी वो सेग्रीगेटेड वीडियोस के मेरी लिस्ट मिल जाएगी, जहाँ पे जो भी आपको टॉपिक पसंद हो, चाहे वो कॉइन के रिव्यूज़ हो, चाहे आपको न्यूज़ है, या फिर पैसिव अर्निंग कैसे करनी है, ट्यूटोरियल्स वगैरह, जो कुछ भी है आप इंडिविजुअली जाके उस प्लेलिस्ट में जाके वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और ये है axie infinity, जो आप मेरे लाइव सेशन में भी देख चुके होंगे कि कैसे इसको प्ले करना है। तो यहाँ पे आप जो भी गेम यहाँ पे खेलते हैं axie infinity के अंदर दो मोड्स हैं, एडवेंचर और अरीना। तो जो भी आप मोड्स खेलते हैं आपको कॉइन्स मिलते हैं और ये हैं SLP coins. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप एक दिन में एडवेंचर मोड से 100 कॉइन्स मैक्सिमम निकाल सकते हैं। वहीं अगर आप अरीना मोड खेलते हैं, अरीना मोड के अंदर अगर आप 5 मैचेस कंप्लीट कर लेते हैं तो आप फाइनल एक बोनस क्लेम कर सकते हैं हर रोज़ 50 कॉइन्स का। तो मिनिमम से मिनिमम अगर आप एक घंटा भी इस गेम को देते हैं हर रोज़ तो आप 150 कॉइन्स यहाँ पे आसानी से निकाल सकते हैं। क्योंकि एडवेंचर मोड और अरीना मोड करने में आपको मैक्सिमम इनिशियल लेवल्स पे तो एक घंटा लगेगा, बट अगर आप लेवल्स इंक्रीज़ कर जाते हैं तो आप आधे घंटे के अंदर भी सब कुछ यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं। तो आधे से एक घंटे के अंदर आपको डेली यहाँ पे डिवोट करना पड़ेगा, तब जाके आप यहाँ पे 150 कॉइन्स यहाँ पे SLP coins जो हैं वो निकाल सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे यही आ जाती है कि अगर आप गेम नहीं खेलते, अगर आप सिर्फ इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव से पूछ रहे हैं कि इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं, तो वहाँ पे तो और ज़्यादा रिस्क है। बट अगर आप यहाँ पे कमिट करते हैं कि आप गेम को खेलेंगे, तब आपका रिस्क काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, क्योंकि जैसे ही आप गेम खेलना शुरू कर देते हैं आप अपनी रिकवरी करनी शुरू कर देते हैं फंड्स की। तो फिलहाल SLP coin का रेट चल रहा है यहाँ पे 22 सेंट। तो अगर मैं देखूँ कि आप रोज़ गेम खेल रहे हैं और मिनिमम से मिनिमम 150 कॉइन्स निकाल रहे हैं, जितना आपका लेवल बढ़ता रहेगा, जितने आप एक्सपीरियंस होते रहेंगे, उतने ज़्यादा कॉइन्स भी आप अर्न कर सकते हैं। बट यहाँ पे हम बेयर मिनिमम लेके चल रहे हैं कि अगर आप सिर्फ डेढ़ सौ कॉइन्स ही दिन के अर्न कर पा रहे हैं तो तीस दिन के अंदर हो जाते हैं आपके डेढ़ सौ इंटू तीस, जो हो जाता है साढ़े चार हज़ार। तो साढ़े चार हज़ार कॉइन्स आपके निकल जाएंगे एक महीने के अंदर। अब यहाँ पे एक महीने में अगर सेम रेट रहा, बाईस सेंट ही रेट चलता रहा, तो इंटू पॉइंट टू टू करेंगे अगर हम, तो ये बन जाता है आपका नौ सौ नब्बे डॉलर। तो एक महीने के अंदर आप गेम खेल के एक घंटा डिवोट करके डेली नौ सौ नब्बे डॉलर यानी कि लगभग हज़ार डॉलर महीने के आप आसानी से इस गेम से अर्न कर सकते हैं। तो ये तो हो गई आपकी अर्निंग पर मंथ, आप मिनिमम यहाँ से कितना जनरेट कर सकते हैं करंट रेट्स के हिसाब से। अब बात कर लेते हैं कि आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी होगी और आपको टीम कैसे चूज़ करनी है। तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ सबसे पहले तो एक वेबसाइट पे जहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है कि कितने टाइप के यहाँ पे कार्ड्स अवेलेबल हैं जो एक एक्सी के पास अवेलेबल होते हैं, और वो कार्ड्स आप यहाँ पे लिस्ट देख सकते हैं और उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से ऐसे कार्ड्स हैं जो आप चूज़ करके मैक्सिमम डैमेज कर सकते हैं और अपने प्लेयर को, अपने एक्सी को सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि आप कौन से कार्ड्स चूज़ करते हैं एक्सीज खरीदते टाइम। तो यहाँ पे 132 कार्ड्स हैं। अब यहाँ पे मैं आपके साथ एक एक कार्ड के बारे में डिटेल में तो नहीं जा सकता, बट मैं आपको आपकी हेल्प करने के लिए नैरो डाउन करवा सकता हूँ कि आपको किस चीज़ पे यहाँ पे फोकस करना है। तो एक्सीज खरीदने के लिए आपको जाना है यहाँ पे market place dot axie infinity dot com पे। अब यहाँ पे आके जो सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन है, जो एवरग्रीन कॉम्बिनेशन है, जो हमेशा चलता है, वो है अगर आप एक प्लांट बेस्ड एक्सी ले लेते हैं और दो ले लेते हैं यहाँ पे एक्वेटिक, तो यहाँ पे जो आपकी टीम बनती है एक्सिस की वो तीन एक्सिस से बनती है। तो पहला एक्सी आपने एक लेना है प्लांट बेस्ड और दो लेने हैं एक्वेटिक। तो ये टीम का कॉम्बिनेशन है जो मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ और ये इफेक्टिव है। और जो दूसरा कॉम्बिनेशन चलता है जो काफ़ी लोग और भी यूज़ करते हैं वो है एक तो प्लांट, दूसरा है बीस्ट और तीसरा है बर्ड। तो ये प्लांट, बीस्ट और बर्ड का एक कॉम्बिनेशन है या फिर प्लांट और दो एक्वेटिक का कॉम्बिनेशन है। तो वीडियो में हम बात करेंगे प्लांट और एक्वेटिक के कॉम्बिनेशन की, क्योंकि ये है जो मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ और ये काफ़ी इफेक्टिव भी है। तो प्लांट आपको चाहिए एक। अब यहाँ पे अगर मैं प्राइसेस की बात करूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि प्लांट मैंने सेलेक्ट किया है लोएस्ट प्राइस से। मैं अगर यहाँ पे इसको सॉर्ट करूँ, लोएस्ट प्राइस से यहाँ पे सॉर्टेड है, तो मिनिमम आपको यहाँ पे पॉइंट वन थ्री के आसपास का एक्सी मिलेगा। ये जो इनिशियल के तीन चार हैं ये कभी भी आपके पास अवेलेबल नहीं होंगे, काफ़ी लो प्राइस पे हैं, तो ये ऑलरेडी यहाँ पे निकल चुके होंगे। तो हम मान के चलते हैं कि ये तीन चार तो अवेलेबल नहीं है। यहाँ से अगर हम स्टार्ट करें तो वन थ्री थ्री नाइन का ये आपको मिल रहा है, ये भी अवेलेबल नहीं है। थोड़ा सा और अगर आगे बढ़ें यहाँ पे वन थ्री नाइन करें ये भी अवेलेबल नहीं है। तो ये आपको बार बार रिफ़्रेश करके देखना पड़ेगा कि कौन सा अवेलेबल है। ये वाला अगर हम यहाँ पे ट्राई करें तो point one three nine nine almost point one four का आपको यहाँ पे अवेलेबल है अभी की जो लोएस्ट प्राइस चल रही है, जो बन जाता है आपका थ्री सिक्सटी सिक्स डॉलर्स। अब 360 में आपको यहाँ पे लोएस्ट प्राइस Axie मिल रहा है। ज़रूरी नहीं है कि ये सबसे अच्छा Axie हो प्लांट में। अगर आपको प्लांट Axie लेना है तो आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है उसकी हेल्थ पर, और उसके लिए आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं कि हेल्थ कितनी होनी चाहिए। तो मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप मैक्सिमम हेल्थ ले पाएँ यहाँ पे 61 जो होती है वो वाला अगर आप Axie जाके लें तो वो थोड़ा सा आपको यहाँ पे महंगा मिलेगा, बट आपका जो Axie होगा वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगा हेल्थ वाइज। बाकी कार्ड्स वगैरह आप आके देख सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं कि जो कार्ड्स आपको इस Axie के साथ मिल रहे हैं वो इफेक्टिव हैं कि नहीं। तो यहाँ पे जो लोएस्ट आपको मिल रहा था वो था तीन सौ साठ डॉलर का। अब थोड़ा सा और पचास डॉलर एक्स्ट्रा देके आपको काफ़ी अच्छा Axie यहाँ पे मिल जाता है, जो बन जाता है चार सौ पंद्रह डॉलर का। तो एवरेज प्राइस अगर हम मान के चलें चार सौ डॉलर का भी आपको एक Axie पड़ा यहाँ पे प्लांट वाला। अब एक्वेटिक वाला अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो एक्वेटिक वाले आपको लेने हैं दो। तो एक्वेटिक वाला अगर हम यहाँ पे सिलेक्ट करें तो एक्वेटिक के अंदर हेल्थ इंपॉर्टेंट नहीं होती, एक्वेटिक के अंदर होती हैं उसके पार्ट्स और कितना वो डैमेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो लोएस्ट आपको एक्वेटिक यहाँ पे मिल रहे हैं। फिर हमें तीन चार शुरू के स्किप करने पड़ेंगे। पॉइंट वन फोर को अगर हम देखें यहाँ पे तो पॉइंट फोर वाला यहाँ पे वन फोर वाला मिल रहा है, तो ये भी आपको तीन सौ साठ डॉलर का मिल रहा है यहाँ पे। तो ये अगर इसका भी हम एवरेज प्राइस मान के चलें कि आपको थोड़ा अच्छा मिल जाएगा चार सौ डॉलर में, तो आज की डेट में बारह सौ डॉलर में आपकी अच्छी खासी टीम यहाँ पे बन जाएगी, एक इफेक्टिव टीम बन जाएगी जो आपको अरीना मैचेस में भी हेल्प करेगी, एडवेंचर मोड में भी हेल्प करेगी। नहीं तो वर्स्ट केस सिनेरियो में मिनिमम से मिनिमम आपको 900 से लेकर हज़ार डॉलर में भी Axie की एक टीम बन जाएगी। तो आज की डेट में करंट रेट्स के हिसाब से इन्वेस्टमेंट बन रही है आपकी हज़ार से लेकर बारह सौ डॉलर। और यहाँ पे जो मैंने आपको रिकवरी दिखाई थी कि आप कितना अर्न कर सकते हैं वो है नौ सौ नब्बे डॉलर। तो अब आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे कि अगर आपके पास फंड्स हैं इन्वेस्ट करने के, और दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट कि आप गेम रोज़ खेल सकते हैं, एक डेढ़ घंटा यहाँ पे दे सकते हैं ताकि आप अपनी कॉस्ट रिकवर कर सकें। तो आपका एक महीने, लगभग एक महीने के अंदर आपके पूरे इनिशियल कॉस्ट जो है वो रिकवर हो जाती है। शर्त यहाँ पे सिर्फ यही है कि जो रेट्स हैं SLP के, अगर वो ही चलते रहे। अगर ये यहाँ पे बढ़ जाता है रेट, जो कि पिछले कुछ दिनों में हमें देखने को मिला था कि यहाँ से डबल हो चुका था ये रेट। अगर देखेंगे यहाँ पे इसका हाईएस्ट रेट है थर्टी फोर सेंट्स और यहाँ पे आप थर्टी सिक्स, तो ऑलमोस्ट डबल रेट था। तो अगर आप लकी रहे और आपने खेलना शुरू किया और रेट डबल हो गया तो आपका पंद्रह दिन के अंदर ही रिकवर हो जाएगा। बट अगर हम एक ऐसा एक्सट्रीम सिनेरियो लेके चलें कि यहाँ से रेट आधा हो गया अगर ये 10 सेंट भी रह गया रेट, तब भी आपकी जो रिकवरी हो जाएगी वो हो जाएगी एक की जगह दो महीने में हो जाएगी। और मान लीजिए अगर यहाँ पे पाँच सेंट भी यहाँ पे रेट रह गया, तो अगर मैं यहाँ पे आपको कैलकुलेट करके दिखाऊं तो पाँच इंटू साढ़े चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार आप कॉइन्स यहाँ पे अर्न कर रहे हैं, क्योंकि कॉइन अर्निंग यहाँ पे चेंज नहीं होगी। अगर आप रोज़ के डेढ़ सौ अर्न कर रहे हैं तो महीने में साढ़े चार हज़ार कर ही लेंगे। तो पाँच सेंट भी अगर हम यहाँ पे करें तो ये बन जाता है दो सौ पच्चीस डॉलर। तो दो सौ पच्चीस यानी कि चार महीने के अंदर आपका यहाँ पे ऑलमोस्ट आपके रिकवरी हो जाएगी, अगर रेट्स गिर के यहाँ पे पाँच सेंट भी रह गया। तो अब डेफिनेटली आपको सोचना है कि क्या आप टाइम दे पाएंगे गेम खेलने में अपने कॉस्ट रिकवर करने के लिए। अगर दे पाएंगे तो डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हैं मेरे हिसाब से। बाकी एज यूजुअल आपको अपनी रिसर्च खुद करनी है, अपने डिसीजंस खुद लेने हैं, क्योंकि अल्टीमेटली आपका पैसा है। अगर आप इन्वेस्ट कर देंगे, अगर आप नहीं कर पाएंगे तो आपका ही नुकसान होगा। बट होपफुली इस वीडियो ने आपका ये क्वेश्चन आंसर कर दिया होगा। और भी अगर कोई क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं, तो नीचे कमेंट्स में आके पूछ सकते हैं, या फिर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको इसी टाइप का रेगुलर कंटेंट अपडेटेड मिलता रहे। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।